नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर हम midcap NIFTY में देखें तो midcap NIFTY लगातार पिछले तीन दिन से 10,740 से 10,008 के अंडर के बीच ही मंडरा रही है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया है उसे जरूर क्लिक कीजिए और उसके अलावा नीचे डीमैट अकाउंट के जो लिंक दिए वहाँ से अपना डीमैट अकाउंट खोलिए और ट्रेडिंग को एंजॉय कीजिए। तो आइए अब हम आते हैं यहाँ से। तो यहाँ आपको बताया था कि यहाँ से सपोर्ट लेगी तो एग्जैक्टली वहीं से सपोर्ट लेंगे, टारगेट हिट हो गया तो अपने अपने प्रॉफिट बुक कर लीजिए। यहाँ पे सेलिंग आने के चांसेस रहेंगे, यहाँ पे सपोर्ट मिलने के चांसेस रहेंगे। तो ये लेवल है, अगर सपोर्ट मिलती है रुपये में तो ये लेवल है 82.93, 83.008 और अगर यहाँ से रेजिस्टेंस फील करता है रुपया तो फिर से यही लेवल इसके इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे। मतलब ये रेंज है, ये बड़ी रेंज यहाँ से लेकर यहाँ तक यही चल रही है पिछले कई दिनों से, मतलब एक महीना ही हो गया मुझे लगता है इसी रेंज में घूम रही है। अब आते हैं स्टॉक। स्टॉक्स की कोई भी किसी भी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। ये सिर्फ हम वो बताते हैं जो ब्रेकआउट अच्छा दे रहे हैं चार्ट पे या ब्रेकडाउन दे रहे हैं या किसी तरह का पैटर्न बना रहे हैं। तो उसमें अगर हम देखें तो आईओसी ने भी एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है राउंडिंग पैटर्न पे। उसके बाद टोरेंट पावर ने भी राउंडिंग पैटर्न पे, ये आपको कल भी बताया था और काफ़ी अच्छा जंप इसमें भी आज देखने को मिला। और सेल ने भी राउंडिंग पैटर्न पे काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया। तो इन पैटर्न्स की आप स्टडी कर सकते हैं, टोरेंट पावर, आईओसी और सेल। अब आते हैं हम finnifty पे। तो finnifty में प्राइस एक्शन क्या बन रहा है देखिए। finnifty ने कल मैंने समझाया था कि 20,220 एक सपोर्ट का काम कर सकता है, finnifty यहाँ से सपोर्ट ले सकती है और बताया था कि ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे, वही इंपॉर्टेंट लेवल सेम है, ठीक है। और ये जो एम एड एम ए थोड़े से नीचे आ गए हैं, ध्यान रखना, तो ये और ज़्यादा खतरनाक रेजिस्टेंस बनते जा रहे हैं क्योंकि तीनों एक ही जगह पे इकट्ठे हो गए। कौन सा? 20,407, 418 और 431। तो इंपॉर्टेंट लेवल फिर से एक बार बता देता हूँ, 270, 286, 354 और ये वाला एरिया 400 से लेकर 440, ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है। और उसके बाद अगर इस एरिया से एक बार बाहर निकल गई finnifty, मतलब 20,500 के ऊपर आ गई, तो फिर इसमें मोमेंटम स्ट्रॉन्ग होने के मिलने के चांसेस रहेंगे। फिर 20,537, 567, 590 और 642, ये एरिया एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का एरिया रहेगा। यहाँ से फिर से मार, finnifty में सेलिंग आने के चांसेस रहेंगे। तो ये है finnifty का प्राइस एक्शन। एक बार और बता दूं एक चीज़ कि अगर 20,140 टूटा तो पेन क्रिएट होगा इसमें, फिर नीचे के 20,062, 32 और 20,000। याद रहे 20,000 एक बहुत बड़ी सपोर्ट है finnifty की। पहले भी इसी एरिया में 19,800 से लेकर 19,950 का एरिया और 20,000 से लेकर 20,040 का एरिया एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। तो ये था finnifty. अब आते हैं midcap nifty. तो midcap nifty लगातार इसी एरिया में घूम रही है, जब तक इस एरिया के बाहर नहीं आती तो ब्रेकआउट आने के चांसेस कम है। देखिए दो बार यहीं पे रेजिस्टेंस लिया है, अगर 820 के ऊपर आ गई तो एकदम से नई एनर्जी आएगी midcap nifty में। तो ऊपर के लेवल रहेंगे 838, 870, 880 और 898। नीचे 750, 760 ये एक अच्छी खासी सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करते रहेंगे। यहाँ पे लिख लीजिए सपोर्ट, ये एक अच्छी सपोर्ट का काम कर रहा है 10,760, 750। और नीचे अगर ये सपोर्ट टूटती है तो नेक्स्ट सपोर्ट है 10,662 पे, मतलब 10,650 के आसपास। फिर उसके बाद नेक्स्ट सपोर्ट है 10,573 से 600, मतलब यहाँ पर भी सपोर्ट ही लेगी अगर कोई डिप आता है तो। मतलब बैंक midcap nifty पूरी तरह से बाय ऑन डिप है। चार्ट अच्छा है, ऊपर जाने के काफ़ी चांसेस हैं, गैप अप ओपनिंग के भी चांसेस रहेंगे इसके कल के, और इसके ऊपर जाने के भी चांसेस काफ़ी हैं। और लॉन्ग टर्म में इसके जो लेवल दिखते हैं 10,900 और 11,000 तक के लेवल भी चार्ट पे अगर हम देखें टेक्निकली ये पैटर्न देखें तो ये पैटर्न दिखाता है कि लगातार हर डिप को बाय किया जा रहा है। और midcap nifty, ध्यान रहे कि मिड, midcap nifty क्यों इतना ज़्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि रिटेल सेक्टर का पैसा काफ़ी आ रहा है। रिटेल सेक्टर हमेशा midcap nifty में ही इन्वेस्ट करता है, मिड कैप स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करता है। वो निफ्टी के जो बड़े-बड़े 50 स्टॉक्स हैं महंगे होते हैं, तो इसलिए वो midcap nifty में एक चलन है, एक कल्चर है हमारे इंडिया के रिटेल सेक्टर का, उसकी आदत है कि midcap nifty में ही पैसा आता है। मतलब जितना पास, पैसा मार्केट में आ रहा है उसका 60-70% पैसा मिड कैप में ही आ रहा है। तो ये है complete price action mid cap Nifty और finnifty का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.